नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 12 जुलाई की शिफ्ट 3, ठीक है। MTS math solution series चल रही थी, आप लोगों को मजा आ रहा होगा क्योंकि मुझे तो बहुत मजा आ रहा है वीडियो बनाने में, ठीक है ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। करा यदि वृत्त की परिधि एक वर्ग के परिमाप के बराबर है और दिए गए वृत्त की त्रिज्या धनात्मक है तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही होगा। देखो रिलेशन हमें बताना कि वृत्त का क्षेत्रफल बड़ा होगा या वर्ग का क्षेत्रफल बड़ा होगा या बराबर होंगे। देखो दोनों के कह रहा है परिमाप बराबर है, यानी कि टू पाई आर बराबर क्या है फोर ए, यानी कि यहाँ पर रख देंगे बाईस बटे सात तो आर बटे ए बराबर हो गया सात बटे ग्यारह। अगर मान लो रेडियस सात होती तो एरिया क्या आता है एक सौ चौवन, ये सबको याद होता है किसका, वृत्त का एरिया, ठीक है। अगर मान लो भुजा ग्यारह होती किसकी, वर्ग की, तो एरिया क्या आता है एक सौ इक्कीस, तो किसका एरिया ज़्यादा आ रहा है, वृत्त का आ रहा है। तो सिंपल सी बात है, तीसरा सही हो गया। अगला सवाल, यदि ए का तीस परसेंट बराबर बी है तो पचास का बी परसेंट निम्न से किसके बराबर। देखो ऐसे सवालों में क्या करते हैं, ए का तीस परसेंट बराबर है बी, हमें निकालना है पचास का बी परसेंट, तो यहाँ पर क्या करो पचास का बी परसेंट की गुणा कर दो, इधर भी कर दो पचास का बी परसेंट। हमें ए के बराबर निकाला ना ए के उसमें, तो देखो यहाँ पर छोड़ना क्या है, इसको छोड़ दो, बी परसेंट से परसेंट हटाएंगे सौ आ गया नीचे, तो यहाँ पर देखो ये जीरो से जीरो चला गया और ये जीरो से जीरो चला गया, पाँच तीन पंद्रह, वो भी किसका परसेंटेज में, यानी ए के पंद्रह परसेंट के बराबर क्या होगा, बी से तो बी काट ही दिया है, पचास का बी परसेंट होगा। आंसर आ गया ए का पंद्रह परसेंट। अगला सवाल, एक वस्तु का अंकित मूल्य पाँच हजार था, उस वस्तु को बेचते समय विक्रेता ने पंद्रह परसेंट और पाँच परसेंट की दो क्रमागत छूटें दी, उस वस्तु का अंतिम विक्रय मूल्य क्या। देखो पाँच हजार अंकित मूल्य था, पंद्रह परसेंट छूट देने का मतलब पचासी परसेंट, पाँच परसेंट के छूट देने का मतलब पचानवे परसेंट, दो जीरो तो ये चले गए, एक जीरो और चला गया, पाँच दूनी दस हो गया, ठीक है। अब यहाँ देखो बचा क्या, पचासी गुणे पिचानवे, गुणा करना आता है, नहीं करना आता फिर भी सीख लो। देखो इसका इसमें करो पचम पच्चीस, कैरी कितना हो गया दो हो गया। फिर देखो क्या करो, एकदम पास वाले का करो दूर वाले करो, यानी नौ पन्ना पैंतालीस, आठ पंजे चालीस, कितना हो गया पचासी, पचासी तो सतासी का सात हो गया, यहाँ से लगा आठ हो गया, नौ अट्ठे बहत्तर, बहत्तर आठ कितना होता है नब्बे होता है, ठीक है। बटे क्या था दो था, काट दो, दो चौकू आठ हो गया, जीरो दो तीन छः, दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस, आंसर आ गया। अगला सवाल, यदि कोई व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक निश्चित दूरी तय करता है और उसी मार्ग से 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस लौटता है तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या होगी। भैया ये तो सीख गए होगे, पता है आप लोग बहुत होशियार हैं, मजाक उड़ा रहे होंगे कि ये सवाल करवाने की ज़रूरत क्या है, लेकिन क्या करें, सबकी अपनी अपनी मजबूरियाँ होती हैं।
अगला सवाल, वास्तविक विक्रय मूल्य के पाँच बटे छः मूल्य पर किसी वस्तु को बेचने पर दस परसेंट का लाभ होता है। यदि वस्तु को वास्तविक मूल्य पर ही बेचा जाता है तो वस्तु का क्रय मूल्य पर होने वाले प्रतिशत लाभ होता है। देखो अगर मान लो सीपी अगर सौ होता, दस परसेंट लाभ पर बेचते तो एक सौ दस को बेचना पड़ता, तभी तो प्रॉफिट आता। लेकिन कह क्या रहा है कि वास्तविक क्रय मूल्य, वास्तविक अगर छः है तो वो पाँच रुपये में बेचा उसने, यानी कि पाँच बराबर कितना है, दस परसेंट का लाभ हुआ एक सौ दस। छः की वैल्यू निकालते क्योंकि वास्तविक विक्रय मूल्य पर बेचता तो उसे लाभ कितना होता है यही निकालना, यानी एक सौ दस बटे पाँच गुणे सौ, यानी कि पाँच दूनी दस, सॉरी छः होगा, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह। अब यहाँ देखो ये सौ से ज़्यादा हो रहा था दस परसेंट, यही तो दस परसेंट लिखा था, ये सौ से कितना ज़्यादा हो रहा है यानी बत्तीस, यानी छः रुपये में बेचने से उसे बत्तीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। अगला सवाल देखो, एक आयताकार कोई एलसीडी थी, उसका क्षेत्रफल इतना दिया गया था और परिमाप इतना दिया गया था। बोला था यदि एलसीडी के आकार को विकर्ण की लंबाई के रूप में परिभाषित किया जाए तो एलसीडी का आकार क्या होगा। कुल मिला के विकर्ण निकालना था हमें। देखो आयताकार भाग का विकर्ण क्या होता है, विकर्ण अगर निकालना हो डायगोनल तो under root L square plus का बी स्क्वायर होता है। क्षेत्रफल दिया था यानी कि एल इंटू बी चार सौ अस्सी, परिमाप दिया था two L plus B ninety two, या फिर लिख सकते हैं एल प्लस बी दो चौकू आठ, दो छक्के बारह। अगर आप थोड़ा दिमाग लगाते तो यहाँ पर बिल्कुल साफ दिख रहा है, तीस प्लस सोलह कितना होता है छत्तीस और सोलह तीन अड़तालीस, वैल्यू पुट कर दो यानी कि नौ सौ प्लस दो सौ छप्पन, नौ दो ग्यारह यानी ग्यारह सौ छप्पन आ गया। ग्यारह सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है चौंतीस का आंसर आ गया चौंतीस सेंटीमीटर। अगर आपको बेसिक सही करना है तो देखो यहाँ पर क्या करते हैं, एल प्लस बी का होल स्क्वायर करते, फिर आ जाता है एल स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का टू एल बी आ जाता, यहाँ से इसकी वैल्यू निकल आती, ठीक है, फिर उसका रूट ले लेते। इस तरीके से आप लोग कर ही सकते हैं। अगला सवाल, अजय, विजय और शशि एक कार्य को बीस, चालीस और साठ दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि विजय और शशि हर चौथे दिन उसकी सहायता करते हैं तो अजय उस दिन उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। देखो बीस, चालीस और साठ का एलसीएम क्या हो गया एक सौ बीस, इनकी एफिशिएंसी छः हो गई, इसकी कितनी हो गई तीन हो गई, इसकी कितनी हो गई दो हो गई। कह रहा है यदि विजय और शशि हर चौथे दिन आते हैं, देखो हर चौथे दिन का मतलब क्या है, अजय अगर काम कर रहा है छः, फिर छः, फिर छः, फिर चौथे दिन कौन आ जाएगा विजय और शशि आ जाते हैं, यानी कि छः तीन दो पाँच और छः पाँच ग्यारह काम होगा, यानी टोटल चार दिन में काम कितना हो रहा है छः तीन अठारह, अठारह और एक उन्नीस हो गया, उन्नीस दस उनतीस काम हो रहा है, कितने दिन में चार दिन में हो रहा है। तो करा है अजय उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है, तो देखो एक सौ बीस बटे कितना हो गया उनतीस हो गया, अब टोटल काम देखो 120 था, 120 में 29 का डिवाइड करो, देखो चार दूनी आठ करोगे, चार नेम छत्तीस, चार दूनी आठ, चार बार चला जाएगा, पांच बार करेंगे पाँच नेम पैंतालीस, पाँच दूनी दस ज़्यादा हो जाएगा। देखो उनतीस में अगर चार का गुणा करते हैं तो चार नेम छत्तीस, हासिल लगा तीन, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह, यानी एक सौ सोलह काम हो जा रहा है चार दिन में, ठीक है। तो काम बचा कितना, पहले तो इसमें चार का गुणा कर लो, क्योंकि चार दिन में काम हो रहा था कितना उनतीस, तो कितने दिन हो गए ये सोलह दिन। अब काम एक सौ सोलह हो गया, बचा कितना चार काम, किसका नंबर आएगा, फिर से शुरू से करेगा, यानी चार बटे छः, यानी दो दूनी चार, दो तीन छः, यानी कि दो बटे तीन दिन में ये काम और करेगा, तो कितना आ गया सोलह से दो बटे तीन, यानी सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास बटे तीन दिन में काम पूरा खत्म हो जाएगा। अगला सवाल, यदि सभी कंपनियों की कुल बिक्री इतनी है, यानी कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू इतनी दी है, एचपी और एप्पल की बिक्री में अंतर है, एप्पल ये है, एचपी ये है, यानी कि सात का अंतर निकालना है, यानी गुणा सात सॉल्व कर लो, दो जीरो चले गए, यानी एक दो तीन, सात पंजे पैंतीस, सात पंजे पैंतीस और तीन अड़तीस आंसर आ गया। अगला सवाल देखो, एक थैले में पच्चीस पैसे, दस पैसे, पाँच पैसे के सिक्के क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में यदि सभी सिक्कों का मूल्य इतना है तो थैले में पाँच पैसे कितने सिक्के होंगे। देखो मूल्य दिया गया तो हमें मूल्य बनाना पड़ेगा। दो रुपये ये पच्चीस पैसे के थे, ये तुम्हारे दस पैसे के थे, ये पाँच पैसे के थे, यानी पच्चीस पैसे का मतलब क्या होता है एक बटे चार रुपये, यानी दो बटे चार हो गया। फिर तीन यानी दस पैसे का मतलब एक बटे दस रुपये, यानी तीन बटे दस रुपये। पाँच पैसे का मतलब पाँच दूनी दस, यानी पाँच बटे बीस, यानी एक बटे बीस रुपये हुए, पाँच का गुणा कर दिया टोटल रुपये आ गए। इनका सबका जोड़ दो, एलसीएम ले लो, कितना आ गया बीस, पाँच चौको बीस, यानी पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः, और ये हो गया पाँच, दस छः सोलह, सोलह पाँच इक्कीस बटे बीस, इसी की वैल्यू दी थी फाइव पॉइंट टू फाइव। तो फिर इक्कीस दूनी कितना हो गया बयालीस, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, यानी पॉइंट टू फाइव आ गया, यानी एक बराबर कितना आ गया बीस गुणे पॉइंट टू फाइव, यानी कि पच्चीस दूनी पचास, पाँच आ जाएगा। इसकी पूछी गई थी पी के कितने सिक्के हैं, यानी कि पचम पच्चीस आंसर आ जाएगा, क्योंकि पाँच आ गया। अब अगर नहीं समझ में आएगा तो देखो यहाँ पर अगर टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स मानते तो यहाँ पर एक्स आया होता, यहाँ पर भी एक्स आया होता, यहाँ पर भी, यहाँ पर फाइनल एक्स आया होता, यहाँ पर वैल्यू किसकी निकलती है एक्स, एक्स बराबर कितना आता है पाँच, तो इसकी संख्या पूछी गई यानी पाँच गुणे पाँच करते पच्चीस हो गया है, बेसिक ही पूरा। अगर इसमें एक्स नहीं लगाया हमने तो बहुत अच्छी बात होगी, ठीक है, तो ये चीज़ दिमाग में रखो। अगला सवाल, एक वस्तु का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य क्रमशः इतना इतना है। देखो क्रय मूल्य पाँच हज़ार है, छः हज़ार में बेचा है, एक हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, कितने पर पाँच हज़ार पर हो रहा है, गुणे सौ कर दो, यानी कि बीस परसेंट आंसर आ गया। अगला सवाल, यदि ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि हो तो वार्षिक ब्याज की एक निश्चित दर से निवेश की गई राशि दो वर्षों में प्राप्त मिश्रधन इतना, चार वर्षों में प्राप्त मिश्रधन इतना, निवेश की गई राशि बतानी। देखो एक साल से दूसरे साल पहुंचा, फिर चार साल में पहुंचा, समय का डिफरेंस देखो दो गुना होता चला रहा है, ये दो ये चार। तो ऐसे सवालों में क्या होता है, इसमें देखो छत्तीस सौ हो गया, इसमें चौंसठ सौ अस्सी हो गया। अगर मान लो यही आगे का पूछता तो फिर इसका स्क्वायर डिवाइड छत्तीस हो जाता, लेकिन पीछे का पूछ रहा तो छत्तीस सौ का स्क्वायर बटे कर दो, यहाँ पर छियालीस अड़ता अस्सी नहीं था, यहाँ पर था चौंसठ अस्सी, तो यहाँ चौंसठ अस्सी कर लो, काट दो। देखो बारह तीन छत्तीस हो गया, बारह पंजे साठ, बारह चौक अड़तालीस हो गया। यहाँ देखो नौ चौक छत्तीस हो गया, नौ छक्का चौवन हो गया, तीन दूनी छः हो गया, दो दूनी चार, आंसर क्या आ गया, दो हज़ार रुपये आ गया। अगर आगे का पूछता तो इसका स्क्वायर कर देते बटे छत्तीस सौ कर देते। तो इस तरीके से इन्हें इजी बनाया जाता है। अगला सवाल, एक व्यक्ति कुल पंद्रह घंटे के समय में नाव खेते हुए जे से के धारा के विपरीत दिशा की ओर जाता है और के से जे धारा की दिशा में की ओर जाता है। जे और के के बीच की दूरी 300 किलोमीटर है। धारा की दिशा में 9 किलोमीटर की दूरी तक नाव खेने में व्यक्ति द्वारा लिया गया समय धारा की विपरीत दिशा में 3 किलोमीटर की दूरी नाव खेने में लिया गया समय समान है। देखो कह रहा है कि 9 किलोमीटर धारा की दिशा में, यानी दोनों की चालें हमने एक्स प्लस वाई मान ली और विपरीत दिशा में जो लिया गया समय वो बराबर है, तो तीन तिरका नौ हो गया, यानी कि three x minus three y बराबर क्या आ गया, एक्स प्लस वाई आ गया, यानी कि टू एक्स बराबर फोर वाई, तो एक्स अपान वाई कितना आ गया, दो और एक। ये होगी तुम्हारी नाव की, ये होगी तुम्हारी धारा की। अब देखो स्टार्टिंग वाली लाइन में पंद्रह घंटे लेता है वो तीन सौ किलोमीटर धारा की विपरीत दिशा में जा रहा है, यानी कि इसको टू एक्स और इसको एक्स मान लो, तो टू एक्स माइनस एक्स होगा, एक्स टाइम लेगा, प्लस तीन सौ बटे धारा की दिशा में यानी कि थ्री एक्स हो गया बराबर पंद्रह घंटे लिया, ये हो गया सौ, यानी कि एक्स एलसीएम ले लिया तो कितना आ गया चार सौ बटे कितना हो गया पंद्रह बराबर एक्स हो। हमें नाव की चाल बतानी है, यानी दो का गुणा कर दो, गुणा इसमें क्या कर दो दो का, क्योंकि टू एक्स हमें निकालना था, तो पाँच तीन पंद्रह हो गया, पाँच अट्ठे चालीस हो गया, यानी कि आठ दूनी सोलह बटे तीन, तीन पंजे पंद्रह हो गया, एक बजे तीन तरका नौ, तिरपन के समथिंग आंसर आ जाएगा। अगला सवाल बताना प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान क्या आएगा, एक्स क्यू डिवाइड करना था सोलह बराबर एक सौ आठ हो गया, तो एक्स क्यू बराबर क्या आ गया, यहाँ पे कर लो बारह नहीं में एक सौ आठ होता है, यानी बारह गुणे नौ, यानी तीन गुणे तीन हो गया, यहाँ पे सोलह हो गया, इसको क्या ले सकते हैं चार या बारह, यानी चार का मल्टीप्लाई इसमें कर दो तो एक्स बराबर कितना आ गया तीन गुणे चार। अगला सवाल देखो इसको सरल करके इसका भी आंसर बताना, पंद्रह चौकू साठ यानी कि छः आ गया यहाँ पर, अब सब जोड़ना घटाना है, बारह छः अठारह, अठारह दो बीस दशमलव पाँच से दो दशमलव छः घटाना था, तो पंद्रह से छः गया नौ बचा, नौ से दो गया सात बचा, यहाँ एक बचा, आंसर आ गया। अगला सवाल देखो सुपर मार्केट में पाँच महीनों की बिक्री दी गई थी, ठीक है, और कह रहा है छठे महीने में कितनी उसकी बिक्री होती है, औसत इतना हो जाए। तो देखो यहाँ से केवल यूनिट डिजिट पे काम कर लो, सबकी अलग अलग थी, तो देखो दो जीरो यहाँ से सबसे उड़ा दो, कॉमन थे ना, सबसे उड़ा दिए हमने, तो जो आंसर आएगा उसमें भी दो जीरो नहीं होंगे, इसमें पता नहीं क्या हो सकता है, इसमें भी नहीं होंगे, इसमें भी नहीं होंगे। तो देखो यहाँ कितना था छः छः तीन अठारह, यानी सम के लिए आठ यूनिट डिजिट आएगा। यहाँ देखो पाँच, फिर जीरो आया, फिर जीरो आया, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार कितना हो गया पंद्रह हो गया। यानी कि जब इस साइड जाएंगे तो आठ से पाँच घटाएंगे, आठ से पाँच गया तीन, आंसर कौन सा ये आ गया।
बाकी आप लोग जोड़ते रहना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो सभी लोगों को आता है, वो हम भी वही करवा दें तो फ़ायदा क्या है। अगला सवाल, तो ए बराबर दिया गया, बी बराबर दिया गया, सी बराबर ए बी सी का लघुत्तम समापन। देखो दो की पावर तीन, यहाँ दिया दो की पावर सात यानी दो की पावर आठ, एलसीएम में क्या आ जाएगा दो की पावर आठ जो सबसे ज़्यादा पावर होती है, दो की तीन की पावर सात, यहाँ पाँच है यहाँ चार है, यहाँ क्या आ जाएगा तीन की पावर सात, आंसर आ गया। अगला सवाल, लोगों की लंबाई छः फीट छः इंच, छः फीट पाँच फीट आठ इंच, छः फीट बारह इंच, छः फीट चार इंच, पाँच फीट दस इंच। देखो सबसे पहले तो एक चीज़ तुम्हें पता होनी चाहिए कि एक फीट में कितने इंच होते हैं, बारह इंच होते हैं, ठीक है, ये याद है ना सबको, होना भी चाहिए। छः छः बारह, बारह आठ कितना, बारह पाँच सत्रह हो गया, सत्रह और छः तेईस हो गया, तेईस छः उनतीस हो गया, उनतीस और पाँच चौंतीस हो गया, चौंतीस क्या आ गया तुम्हारा फिट आ गया, ठीक है। इंच देख लो, छः आठ से चौदह, चौदह दो सोलह, सोलह चार बीस और बीस और दस तीस हो गया, तीस क्या हो गया इंच। बारह से डिवाइड करेंगे यानी कि बारह दूनी चौबीस, दो फीट और छः इंच आ गया, यानी कि टोटल हो गया चौंतीस और दो छत्तीस फीट छः इंच, छत्तीस फीट और छः इंच। या फिर लिख सकते हैं इसको डिवाइड कर दो, लिख क्या सकते हैं, छह रंग छत्तीस छः कम छः यानी कि एक फीट सॉरी छः फीट एक इंच आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, बयालीस लड़के प्रतिदिन आठ घंटे काम करते हुए एक काम को बीस दिनों में कर सकते हैं। यदि प्रत्येक लड़का प्रतिदिन बारह घंटे काम करे तो चौदह लड़के उसी काम को कितने दिन में करेंगे। देखो सिंपल सा, देखो मैन इनटू टाइम होता है M one T one into D one upon क्या होता है डब्लू वन बराबर फिर हो जाता है M two T two D two upon W one. Same work करना है ना, तो बयालीस लड़के टाइम कितना आठ ले रहे हैं, चौबीस दिनों में कर रहे हैं। फिर एम टू कितना हो गया, ये चौदह लड़के हो गए, टी टू कितना हो गया बारह दिन हमें निकालने थे। इससे सरल सवाल क्या हो सकता है, चौदह तीन बयालीस हो गया, तीन चौकू बारह हो गया, चार पंजे बीस हो गया, तो आठ पंजे चालीस दिन में ख़त्म कर देंगे। अगला सवाल, एक बैग को दो रुपये पाँच रुपये और दस रुपये मूल्य वर्ग के सिक्के हैं, एक बैग में रखे गए होंगे। बैग में सिक्कों की कुल संख्या तीन सौ है, तो दो रुपये पाँच रुपये दस रुपये मूल्य वर्ग के सिक्कों की संख्या इतनी है, यानी तीन दो पाँच एक छः, छः की वैल्यू कितनी है तीन सौ। सबके अलग अलग निकाल लो, छः पंजे तीस पचास आ गया, यानी कि ये पचास हो गए, ये कितने हो गए सौ हो गए, ये हो गए तुम्हारे डेढ़ सौ। तो देखो सिक्के निकल आए तो पचास गुणे दो कर दो कितना हो गया सौ रुपये हो गए, सौ गुणे पाँच करेंगे तो पाँच सौ रुपये हो गए, डेढ़ सौ गुणे दस करेंगे तो पंद्रह सौ रुपये हो गए, तो जीरो जीरो पाँच पाँच दस एक ग्यारह के कहाँ से लगाए इक्कीस सौ रुपये हो गए। अगला सवाल, बी वन और बी थ्री के प्रत्येक बंडल में लोहे की छड़ों की संख्या पाँच है। बी टू और बी फोर और बी फाइव के प्रत्येक बंडल में लोहे की छड़ों की संख्या चार है। उस सप्ताह के दौरान सभी पांच ब्रांड्स को एक साथ मिलाकर दुकान से बेची गई लोहे की छड़ों की कुल संख्या कितनी है?
देखो बी वन और बी थ्री, बी वन और बी थ्री में टोटल कितने हो गए? सौ। एक बंडल में कितनी थी? पाँच थी, यानी टोटल कितनी हो गई? पाँच सौ हो गई। अब कह रहा है बी टू, बी फोर और बी फाइव, ये कितने हो गए? सौ, यानी कि डेढ़ सौ हो गए। इसमें चार थे तो पंद्रह चौकू साठ, यानी कि छः सौ हो गई, यानी टोटल कितनी हो गई? ग्यारह सौ। अगला सवाल, चीनी का मूल्य पंद्रह परसेंट बढ़ जाता है, चीनी की खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए जिससे चीनी की खरीद पर होने वाला खर्च समान है? देखो पंद्रह परसेंट बढ़ गया, कितनी कमी करनी चाहिए खपत में? तो देखो पंद्रह की कमी कर दो, एक सौ एक बटे पंद्रह गुणे सौ कर दो, यानी पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच तीन पंद्रह हो गया, यानी कि तीन सौ बटे तेईस हो गया। तो तेईस एकम तेईस बचा कितना? सात बचा, तेईस तीन उनहत्तर होता है, तो तेरह दशमलव समथिंग आंसर आ जाएगा। ये हुआ कैसे? देखो मूल्य मान लो सौ था और उसने कितना बढ़ गया मूल्य? एक सौ पंद्रह हो गया। पहले मान लो खपत इतनी थी, तो आप खपत अगर उसे सौ करेगा तो उसका प्राइस सेम रहेगा, कोई दिक्कत कोई समस्या? तो खपत में कितनी उसने कमी कर दी? पंद्रह की कमी कर दी, किससे? एक सौ पंद्रह से, गुणे सौ, इसी से आंसर आ गया। अगला सवाल, समान राशि को साधारण ब्याज की समान दर पर क्रमशः छः वर्ष पंद्रह वर्ष के लिए निवेश करने पर अर्जित ब्याजों का अनुपात क्या होगा? सिंपल हो गया, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। अगर बेसिक से देखोगे तो P one into R one into T one upon hundred और दूसरा कितना हो गया P two into T R two into T two upon hundred, इनका अनुपात निकालना था। राशि बराबर थी यानी पी वन पी टू बराबर था। यहाँ देखो रेट भी बराबर कह रहा समान दर, तो रेट भी कैंसिल आउट हो गया। टाइम बचा यानी कि छः था और इधर कितना हो गया पंद्रह हो गया, काट दिया तो, तो आंसर आ गया दो अनुपात पाँच। अगला सवाल, यदि एक घर का भंडार कक्ष घनाव के आकार का है जिसकी लंबाई इतनी, चौड़ाई इतनी और ऊंचाई इतनी है, तो उसकी चारों दीवारों का कुल क्षेत्रफल क्या होगा? देखो चारों दीवारों का क्षेत्रफल होता है two L plus B into H. L plus B कितना हो गया? तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस, दस चौक चालीस, आंसर आ गया। अलग अलग निकालोगे वो निकालते रहना, ये फार्मूला होता है चारों दीवारों के एरिया का। अगला सवाल, 2012 के सापेक्ष 2013 में लड़कियों की संख्या में कमी का प्रतिशत बताइए। 2012 और 2013 कितने की कमी हुई? 50 परसेंट की कमी हुई, साफ साफ देख रहा है ना। कितने की? 14 की कमी हुई बटे अट्ठाईस गुणे सौ, यानी कितना आ गया? 50 परसेंट। अगला सवाल, कार्यालय जाते समय स्नेहा 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा करती है और वापस आते समय 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा करती है। पूरी यात्रा में औसत चाल, औसत चाल का फार्मूला क्या होता है? Two X Y upon X plus Y. अब तो रट गया होगा, आप लोग गालियां दे रहे होंगे ये क्यों करवा रहे हो इतना सरल सवाल। कोई बात नहीं, करवा देते हैं। पचम पच्चीस, पाँच दिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः दूनी बारह किलोमीटर प्रति घंटा औसत चाल आ गई। अगला सवाल, ये देखो बारह जुलाई की शिफ्ट थ्री कंप्लीट कर ली है और अच्छे सवाल थे, सरल थे, लेकिन कोई बात नहीं, सरल को और इजी तरीके से और जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करो, प्रैक्टिस करो जितनी कर सकते हो। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।